जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। हम लोग Ram Singh Yadav गाइड में समय, दूरी और चाल को डिस्कस कर रहे थे और 43 नंबर तक क्वेश्चन सवाल हो चुका है। चलिए तो शुरू करते हैं 44 नंबर सवाल से। हमारा सवाल है, एक आदमी की चाल 100 किलोमीटर प्रति घंटा है तथा दूसरा आदमी 3 घंटे में 180 किलोमीटर जाता है तथा पहले आदमी से 1 घंटा पहले चलता है। यदि दोनों एक स्थान से एक दिशा में चले तो कितनी दूरी बाद एक दूसरे से मिलेंगे। सिंपल सी बात है, ध्यान से सवाल को समझना है कि एक आदमी है जो 100 किलोमीटर प्रति घंटा से ये चलता है, 100 किलोमीटर प्रति घंटा से ये चलना शुरू करता है। दूसरा आदमी है वो 3 घंटे में 180 किलोमीटर जाता है। 3 घंटे में 180 किलोमीटर का मतलब चाल अगर निकालते हैं तो दूसरे आदमी का चाल, तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। इसका दूरी 180 और इसका समय है 3। 180 में 3 से भाग लगा देते हैं तो आ जाता है 60। जो दूसरा आदमी है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा से चलना शुरू करता है। अब ये कह रहा है कि पहले आदमी से 1 घंटा पहले, ये जो है ना दूसरा वाला आदमी है ये 1 घंटा पहले चलता है। इसका मतलब पहले चलने का मतलब 1 घंटा में कुछ तो दूरी तय करेगा ये। अगर ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है तो ये इसका मतलब ये है कि 1 घंटा में 60 किलोमीटर, और ये 1 घंटा पहले चला, इसका मतलब ये 60 किलोमीटर चल चुका है तब ये दूसरा आदमी चलना शुरू किया है। इतना देने के बाद हम लोग क्या कर सकते हैं कि एक समय निकाल सकते हैं। कौन सा समय? तो दोनों कब एक दूसरे से मिलेगा वो समय कैसे निकालते हैं, तो दोनों के बीच का जो डिफरेंस रहेगा, जब दोनों गाड़ी चलना शुरू किया और उसके बीच का जो दूरी रहेगा उसको दूरी के रूप में रखना पड़ता है। तो जैसे ही ये पहला वाला गाड़ी चला था 1 घंटा पहले, 60 किलोमीटर दूरी तय कर लिया। 1 घंटा पहले का मतलब 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, प्रति घंटा का मतलब 1 घंटा में 60 किलोमीटर। जैसे ही 60 किलोमीटर ये चल चुका है तब ये दूसरा चला। तो समय निकालते हैं, एक दूसरे से कम मिलेगा। ऊपर में क्या रखेंगे 60, नीचे चाल रखना पड़ता है। चाल क्या है, दोनों एक ही दिशा में चल रहा है। जब एक ही दिशा में चलता है तो दोनों के चाल को माइनस करके रखना पड़ता है। तो 100 में से 60 माइनस हो जाएगा, आएगा 40। तो एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, 2 से 3 बार में, 2 से 2 बार में, तो क्या आया 3/2। 3/2 का मतलब 1.5 घंटा या फिर 3/2 घंटा में क्या होगा, एक दूसरे को पकड़ लेगा। अब एक दूसरे को कौन पकड़ेगा, जो पीछे से चला है। पीछे से कौन चला है, तो 100 किलोमीटर प्रति घंटा, ये 1.5 घंटा चलेगा और इसको पकड़ लेगा। तो हमसे वो पूछा है कि कितनी दूरी पर वो पकड़ा जाएगा। तो एक काम करते हैं, इस पहले वाले को 1.5 घंटा, ये शुरू वाले 100 किलोमीटर प्रति घंटे वाले को जो पीछे से चला है उसको 1.5 घंटा चला देते हैं। तो दूरी बराबर चाल गुने समय, इसका चाल है 100 और इसका समय कितना है 1.5 घंटा। 1.5 घंटा भी तुरंत हम लोग निकाले 3/2, ये 100 कट जाएगा 50 बार में, तो क्या आ जाएगा 50 गुने 3 150 किलोमीटर जैसे ही चलेगा पीछे से ये पकड़ा जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
सेम उसी तरीके का सवाल है और इसमें क्या कह रहा है, एक सिपाही एक चोर को 200 मीटर की दूरी पर देखकर उसका पीछा करता है। यदि चोर की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है एवं सिपाही की चाल 12 किलोमीटर प्रति घंटा है तो सिपाही चोर को कितने समय कितनी दूरी पर पकड़ लेगा। हम सीधे क्या करते हैं, समय निकालते हैं। कौन सा समय, तो कब एक दूसरे को पकड़ लेगा। समय कैसे निकालते हैं, तो चोर और सिपाही के बीच का दूरी कितना था, 200 मीटर है, तो 200 मीटर को रख लेते हैं ऊपर, 200 मीटर है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब नीचे चाल रखना पड़ेगा, और जब चोर और सिपाही भाग रहे हैं तो एक ही दिशा में भागेगा, अलग अलग दिशा में तो भागेगा नहीं। जब एक ही दिशा में भागता है तो दोनों के चाल को माइनस करके रखते हैं, बारह में से दस माइनस हो जाएगा दो, दो किलोमीटर प्रति घंटा। ऊपर में हमारा 200 मीटर था, 200 यहाँ मीटर में है और हमारा चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो इस किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकेंड में बनाना होगा और मीटर प्रति सेकेंड में बनाने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुना करते हैं और ये नीचे जो अट्ठारह रखेंगे उसको भेज देते हैं ऊपर, तो पाँच दूना दस और एक जीरो हो गया खत्म, तो क्या आ जाएगा अट्ठारह दूना छत्तीस, तीन सौ साठ मीटर प्रति सेकेंड में बदले थे तो हमारा समय आएगा सेकेंड में, तीन सौ साठ सेकेंड में पकड़ लेगा। तीन सौ साठ सेकेंड में कौन पकड़ लेगा, तो सिपाही पीछे से भागेगा और 360 सेकेंड में पकड़ लेगा। तो 360 सेकेंड हमारा सेकेंड में तो ऑप्शन है नहीं, इसको हम मिनट में बना ले तो 60 से भाग लगा लेते हैं, जीरो से जीरो खत्म, ये कट जाएगा 6 बार में, तो 6 मिनट में चोर पकड़ा जाएगा। और एक तो ऑप्शन 6 मिनट एक हमारा यहाँ बी नंबर और सी नंबर में छः नंबर छः मिनट ऑप्शन है। अब देख लेते हैं कितनी दूरी पर 6 मिनट कौन भागेगा, तो सिपाही 6 मिनट भागेगा और चोर को पकड़ लेगा। तो हम लोग दूरी निकाल लेते हैं, कितनी दूरी में भाग पकड़ लेगा, दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। तो सिपाही पकड़ रहा है तो सिपाही का चाल कितना है, 12, और 12 चाल गुने समय, सारा ऑप्शन हमारा किलोमीटर में है तो 12 किलोमीटर प्रति घंटा ही रहेगा। समय को हमें घंटा में रखना पड़ेगा, समय हमारा छः मिनट, छः मिनट को घंटा में बदलने के लिए 60 से लगा लेते हैं भाग, बारह पचे साठ, एक बटे छः बटे पाँच, छः बटे पाँच का मतलब क्या है, एक दशमलव दो किलोमीटर, एक दशमलव दो किलोमीटर ऑप्शन हो जाएगा कहाँ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक मालगाड़ी सुबह छः बजे एक समान गति से चलती है, बारह बजे दोपहर एक एक्सप्रेस गाड़ी नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा से उसी दिशा में चलती है तथा मालगाड़ी को शाम चार बजे पकड़ लेती है, तो मालगाड़ी की प्रति घंटा गति क्या है। सिंपल सी बात है, बातों को पहले समझना होगा। एक मालगाड़ी है जो सुबह छः बजे चलना शुरू करती है, सिंपल सी बात है, एक मालगाड़ी है जो सुबह छः बजे छः ए एम में चलना शुरू किया और क्या हुआ, दोपहर बारह बजे एक एक्सप्रेस गाड़ी चला, एक एक्सप्रेस गाड़ी बारह पी एम में चलना शुरू किया और 90 किलोमीटर प्रति घंटा से ये वाला जो है ये 90 किलोमीटर प्रति घंटा से चलना शुरू कर दिया है और 4 बजे शाम को पकड़ लिया। जो पहले ये चला था ना छः एम पे जो चला था, इसको 4 घंटे में पकड़ लिया। ये देखते हैं 90 किलोमीटर प्रति घंटा से 4 घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगा, तो इसको 4 घंटे में दूरी बराबर चाल गुने समय 90 किलोमीटर प्रति घंटा और समय है चार, नौ चौके छत्तीस, तीन सौ साठ किलोमीटर की दूरी तय करेगा और उसको पकड़ लेगा। तो हमसे पूछ रहा है कि जो मालगाड़ी है उसकी चाल, मालगाड़ी भी तो 360 किलोमीटर की ही दूरी तय करेगा, दोनों 360 किलोमीटर की दूरी तय करेगा, बस फर्क ये है कि एक पहले चला एक बाद चला है। तो एक काम करते हैं, मालगाड़ी का चाल निकालते हैं। चाल बराबर क्या होगा, तो दूरी बटे समय। मालगाड़ी भी 360 किलोमीटर ही दूरी तय किया, अब इसका समय 360 किलोमीटर कितनी देर में तय किया होगा, 6 बजे चला था मालगाड़ी और शाम 4 बजे एक दूसरे से पकड़ा गया है। तो 6 बजे से 4 बजे तक मालगाड़ी चलते रहा है, तो 6 बजे से 4 बजे तक में कितना, सुबह 6 बजे से शाम 4 बजे तक में कितना घंटा हो जाएगा, छः बजे से 12 बजे तक में छः घंटा और चार दस घंटा, टोटल दस घंटा चला। तो समय की जगह पर दस, जीरो से जीरो खत्म, चाल क्या हो जाएगा मालगाड़ी का 36 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। आज के सारे सवाल थोड़े से तो मज़ेदार हैं। अब सवाल है, एक सिपाही चोर को चोर से 114 मीटर पीछे था, सिपाही एक मिनट में 21 मीटर था, चोर 15 मिनट 15 मीटर चलता है, तो कितने समय में सिपाही चोर को पकड़ लेगा? सिर्फ समय पूछा है। समय बराबर क्या करते हैं, दूरी बटे चाल रखते हैं, और दूरी कौन सा रखते हैं, तो दोनों चोर और सिपाही के बीच का जो दूरी होगा, दोनों के बीच का दूरी कितना है, 114, और नीचे रखते हैं चाल। चाल क्या बोला, एक मिनट में इक्कीस मीटर, एक मिनट में इक्कीस मीटर का मतलब है इक्कीस मीटर प्रति मिनट, और चोर पंद्रह मीटर प्रति मिनट चलता है, इसका मतलब चोर का चाल पंद्रह मीटर प्रति मिनट। अब यहाँ पे एक ही दिशा में चल रहा है, दोनों के चाल को घटाना होगा, इक्कीस में से पंद्रह माइनस कर लेते छः। अब ये देखना है क्या कुछ चेंज करने की जरूरत है भी, तो हमारा दूरी मीटर में है और चाल हमारा मीटर प्रति मिनट में है, तो ऑप्शन हम देखें तो सारा ऑप्शन मिनट में ही है, मीटर प्रति मिनट में मेरा चाल है, तो बदलने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि चाल भी मीटर प्रति मिनट में ही है और समय भी मिनट में है। तो इसको हम लोग चौदह से एक सौ, सॉरी, छः से एक सौ चौदह को काट लेते हैं तो उन्नीस बार में ये कट जाएगा, तो उन्नीस मिनट हो जाएगा। उन्नीस मिनट में सिपाही चोर को पकड़ लेगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पैदल चलता है, उसके यात्रा आरंभ करने के चार घंटा बाद बी पीछे दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल द्वारा जाता है। प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर बी ए को पकड़ लेगा? सिंपल सी बात है, इसमें भी सारे सवाल में सिंपल सी बातें होती हैं। ए जो है इधर की तरफ चला चार किलोमीटर प्रति घंटा से, क्या हुआ, जब ये चार किलोमीटर प्रति घंटा से चला तो चार घंटा के बाद बी जो है, ये बी चार घंटा के बाद दस किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा है, वो भी दस किलोमीटर प्रति घंटा से चला कब, चार घंटा बाद। भाई जब बी चार घंटा के बाद चल रहा है तो चार घंटा में ए कुछ ना कुछ तो दूरी तय करेगा। तो ए का चाल है चार किलोमीटर प्रति घंटा, इसका मतलब एक घंटा में चार किलोमीटर, तो चार घंटा में कितना जाएगा, सोलह किलोमीटर। तो ये पता चल गया दोनों के बीच का डिफरेंस है सोलह किलोमीटर। जब हम लोग काम करते हैं समय निकाल लेते हैं एक दूसरे को कब पकड़ेगा, समय बराबर दूरी बटे चाल, तो दोनों के बीच का डिफरेंस है सोलह। सोलह कहाँ से आएगा मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, क्योंकि बी जो है चार घंटा बाद चलता है, बी अगर चार घंटा बाद चलता है, ए तो चार घंटा में कुछ दूरी तय करेगा, और ए का चाल है चार किलोमीटर प्रति घंटा, इसका मतलब एक घंटा में चार किलोमीटर, तो चार घंटा में सोलह किलोमीटर जा चुका होगा। और समय निकालने के लिए ऊपर हो गया दोनों के बीच का डिफरेंस और नीचे दोनों का चाल, चाल एक का चाल है दस और एक का चाल है चार, और दोनों एक ही दिशा में जा रहा है तो चाल घट जाएगा, आ जाएगा छः। तो दो से आठ बार में, दो से तीन बार में, आठ बटे तीन घंटा में पकड़ा जाएगा। अब देखते हैं दोनों आठ बटे तीन घंटा ही चलेगा, तो हम किसको पकड़ने की बात किया है, तो बी ए को पकड़ लेगा, मतलब बी को कितनी, बी जो है ए को कितनी दूरी में पकड़ लेगा, दूरी बराबर निकालते हैं, दूरी बराबर चाल गुने समय। किसका चाल रखें, बी के पकड़ने की बात किया है तो बी का चाल कितना है दस, और कितनी देर में पकड़ लेगा, तो आठ बटे तीन घंटा में, आठ बटे तीन घंटा इसको चला देते हैं, अस्सी बटे तीन किलोमीटर, इसको पॉइंट में लाएंगे तो क्या आ जाएगा, छब्बीस दशमलव समथिंग आ जाएगा, छब्बीस दशमलव सात किलोमीटर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्रस्थान करते हैं फटाफट में। अगला सवाल है, दो व्यक्ति एक ही स्थान से एक ही दिशा में क्रमशः चार किलोमीटर प्रति घंटा तथा पाँच दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो कितनी देर बाद उनके बीच की फासला एक दशमलव सात पाँच किलोमीटर होगा। ये तो और आसान सा सवाल हो गया। सिर्फ ये हमसे पूछ रहा है कि कितने देर में उसके बीच का फासला जो है, समय हमसे पूछ रहा है कि एक दशमलव सात पाँच किलोमीटर होगा। समय हम लोग कैसे निकालते हैं, तो समय निकालते हैं जो दोनों के बीच की दूरी होती है उसको ऊपर रख लेते हैं, दोनों के बीच की दूरी है एक दशमलव सात पाँच, और नीचे रखते हैं चाल। चाल क्या है, तो एक ही स्थान से एक ही दिशा में चल रहा है, तो एक ही दिशा में चलता है तो दोनों के चाल को माइनस करना पड़ता है। पाँच दशमलव पाँच में से चार माइनस कर लेते हैं, एक दशमलव पाँच, एक जीरो अपने मन से लगा दे, लास्ट में जीरो लगा ही सकते हैं। दोनों का दशमलव दो दो अंक के बाद है, दशमलव हो गया खत्म। तो ये 25 से 7 बार में कट जाएगा, 25 से 6 बार में कट जाएगा, सात बटे छः, सात बटे छः का मतलब है एक पूर्णांक एक बटे छः, एक घंटा, एक घंटा और एक बटे छः घंटा को हम लोग मिनट में बना लेते हैं, साठ से गुना कर लेते हैं, कट जाएगा। तो एक घंटा और दस मिनट, एक घंटा दस मिनट हमारा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर प्रस्थान करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ए और बी अपने घर से एक ही समय में एक ही दिशा में दो मोटर गाड़ी से चलना आरंभ करते हैं। गाड़ियों की गति क्रमशः 50 किलोमीटर प्रति घंटा और 70 किलोमीटर प्रति घंटा है। बी दो घंटे बाद ए से आगे निकल जाता है तो उनके घरों के बीच की दूरी पूछा है। तो दूरी बराबर चाल गुने समय। चाल एक ही दिशा में दोनों चल रहा है, एक ही दिशा में चल रहा है तो दोनों के चाल को माइनस करना होगा। तो 70 में से 50 निकल गया 20, तो दूरी बराबर चाल और गुना समय, कितनी देर के बाद आगे निकल जाता है, दो घंटे के बाद आगे निकल जाता है, तो समय की जगह पे रख लेते हैं दो, तो चालीस गुना सॉरी बीस गुना दो चालीस किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नाव का सवाल है, धारा का सवाल है। तो इसको एक काम करते हैं, ये जो इक्यावन नंबर सवाल है, जब आगे हमारा टॉपिक आएगा नाव धारा, तो उसको उस टॉपिक को समझने के बाद हम लोग इक्यावन नंबर सवाल को कर लेंगे। चलिए तब तक हम लोग बावन नंबर सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी अपनी ही दिशा में क्रमशः दो किलोमीटर प्रति घंटा एवं चार किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहे दो व्यक्ति को क्रमशः नौ सेकेंड तथा दस सेकेंड में पार कर जाती है, तो इस रेलगाड़ी की लंबाई क्या है। सिंपल सी बात है, बातों को समझना होगा। फिलहाल यहाँ पर सवाल ये कह रहा है कि एक रेलगाड़ी है, एक ही दिशा में दो किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब अपनी ही दिशा में दो किलोमीटर प्रति घंटा और चार किलोमीटर प्रति घंटा जा रहे दो व्यक्ति, मतलब एक आदमी है जो दो किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से जा रहा है, उस ट्रेन उसको नौ सेकेंड में पार कर जाता है। सिंपल सी बात है, फिर से वापस समझ, एक ट्रेन है और एक आदमी है, ट्रेन चल रही है और उसी दिशा में, जिस दिशा में ट्रेन चल रही है उसी दिशा में दो किलोमीटर प्रति घंटा से एक आदमी चल रहा है और आदमी को नौ सेकेंड में पार कर जाता है। तो पहले इतना काम करते हैं, समय के जगह हम लोग नौ रख लेते हैं। समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, और जैसे ट्रेन है तो लंबाई, लंबाई ट्रेन की दूरी बन जाती है, तो ट्रेन की लंबाई हमें पता नहीं है, और नीचे क्या होगा तो दोनों का चाल रखना होगा। चाल बराबर क्या होता है, चाल में क्या करते हैं तो दोनों एक ही दिशा में जा रहा है और ट्रेन की चाल हमें पता नहीं, तो ट्रेन की चाल मान लेते हैं एक्स, और इसमें से दो को माइनस करना पड़ेगा क्योंकि दोनों एक ही दिशा में जा रहा है। अब ये कह रहे हैं जब हमारा आदमी का गति दो किलोमीटर प्रति घंटा है तो एक्स भी हमें दो एक किलोमीटर प्रति घंटा में ही मानना पड़ेगा, तब तो यूनिट सेम होगा तो माइनस करेंगे। तो हम यहाँ पे एक्स मान लिए किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन समय था सेकेंड में, ट्रेन की लंबाई मीटर में और हमारा चाल है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इसको मीटर प्रति सेकेंड में बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुना कर लेते हैं और ये अट्ठारह चला जाएगा ऊपर, तो यहाँ मिल गया ये। और इससे क्या कर सकते हैं, इससे ये हम लोग कर सकते हैं कि फिलहाल ऐसे ही रहने देते हैं और आगे बढ़ते हैं। दूसरे कंडीशन में क्या कह रहे हैं, अगर ज़्यादा से ज़्यादा इसको काटे तो ये कट जाएगा नौ से अट्ठारह दो बार में, और टू टी एल बराबर टू टी एल बराबर क्या मिल जाएगा, एक्स माइनस दो और इंटू में है पाँच। ठीक है, फिलहाल ऐसे रहने थे। और टी एल बराबर अगर निकाले तो टी एल बराबर निकालने के लिए क्या करना होगा, दो को इस तरफ भेजना होगा, टी एल बराबर नीचे दो आ जाएगा, इस दो को यहाँ से हटा लेते हैं। टी एल बराबर आया एक्स माइनस दो इंटू पाँच बटे दो। अब दूसरी कंडीशन में आते हैं। दूसरी कंडीशन में क्या है कि आदमी चार किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा है और वो ट्रेन इसको 10 सेकेंड में पार कर जाता है। फिर से क्या करते हैं, समय की जगह हम लोग रख लेते हैं, 10 सेकेंड में पार कर रहा है ना, तो समय की जगह रख लिए हम लोग, समय की जगह ये कम करते हैं, समय की जगह रख लेते हैं 10 बराबर। ट्रेन की लंबाई कितनी है पता नहीं, दूरी की जगह तो ट्रेन की लंबाई रखना पड़ेगा और बटे में फिर से चाल रखना पड़ेगा, ट्रेन की गति और आदमी की गति। ट्रेन की गति तो हम लोग एक्स माने और दोनों एक ही दिशा में जा रहा है तो दूसरे चाल को माइनस करना पड़ेगा और ये किलोमीटर प्रति घंटा में माने तो इसमें पाँच बटे अट्ठारह से गुना करना पड़ेगा, अट्ठारह चला जाएगा ऊपर। फिर से टी एल बराबर ही निकाल लेते हैं, तो एक काम करते हैं, ये इस बार क्या हो जाएगा, दो से इसको पाँच बार में काट लेते हैं, दो से इसको नौ बार में काट लेते हैं, क्या मिलेगा? नौ टी एल बराबर पाँच गुना पाँच पचे पच्चीस और इंटू में एक्स माइनस चार। एक काम करते हैं, नौ को इस तरफ लेके आ जाते हैं, बटे में नौ आ जाएगा। तो ये वाला पार्ट भी हमारा टी एल है और ये वाला पार्ट भी हमारा टी एल है, दोनों को कर लेते हैं बराबर और उत्तर को निकाल लेते हैं। तो पाँच इंटू एक्स माइनस दो और बटे में दो, ये बराबर हो जाएगा इस वाले के, तो पच्चीस इंटू एक्स माइनस चार और बटे में यहाँ पर है नीचे नौ, तो पाँच से ये कट जाएगा पाँच बार में, इस नौ से एक बार एक्स को गुना करते हैं तो नौ एक्स हो जाएगा, फिर माइनस इस नौ को एक बार दो से गुना करेंगे, नौ दूना अट्ठारह हो गया, पाँच गुना दो हो गया दस, दस को एक बार एक्स से गुना करेंगे तो दस एक्स और दस को एक बार चार से गुना करेंगे तो माइनस चालीस, क्योंकि माइनस है तो माइनस देना होगा। अब नौ एक्स को उधर तरफ भेज लेते हैं, दस एक्स में से नौ एक्स निकल जाएगा, एक्स मिला, और माइनस चालीस को इधर भेज लेते हैं तो प्लस चालीस हो जाएगा, चालीस में से अट्ठारह निकल जाएगा बाईस, एक्स हम लोग माने थे चाल, चाल हमारा आ गया बाईस किलोमीटर प्रति घंटा। भैया ये चाल तो पूछा है ट्रेन की लंबाई, अच्छा ट्रेन की लंबाई, ये भी ट्रेन की लंबाई है, ये भी ट्रेन की लंबाई है, तो एक्स के दोनों में से किसी में भी एक्स का वैल्यू रखते हैं और ट्रेन की लंबाई निकाल लेते हैं, इसी में निकाल लेते हैं। तो पाँच गुना एक्स के जगह रख लेते हैं बाईस, बाईस में से दो निकल जाएगा, बाईस में से दो निकलेगा बीस और बटे में हो जाएगा दो, तो दो से कट जाएगा बीस, दस बार में दस पचे पचास मीटर लंबा हमारा ट्रेन है। एक्स मानने पे इतना बड़ा सा बन गया। चलिए फिलहाल तो बड़ा सा बन गया, तो इसका छोटा भी तरीका कर सकते हैं हम लोग, लेकिन फिलहाल फ्लुएंटली जिससे बनते गए हम लोग इसे बना लिए बाय कॉन्सेप्ट ही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। थोड़ा सा जगह तो अब हमें खाली करना पड़ेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए जगह करना पड़ेगा खाली। इतना लंबा नहीं हो सकता था अगर हम लोग स्पीड को ही बराबर कर देते, सॉरी स्पीड को बराबर नहीं कर सकते थे, बाकी बनाते तब पता चलता किसको बराबर करते। फिलहाल तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, आशा करते हैं कि वो क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो आप ज़रूर बताएं कि वो बावन नंबर क्वेश्चन आपको समझ में आया या ना आया।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 150 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 2 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उसी दिशा में चल रहे एक आदमी को 10 सेकंड में पार करता है, तो रेलगाड़ी की रफ्तार किलोमीटर प्रति घंटा में बताएं। बातें यह है कि 150 मीटर लंबी रेलगाड़ी है और 2 किलोमीटर प्रति घंटा से उसी दिशा में एक आदमी जा रहा है, उसको 10 सेकंड में पार कर जाता है। तो एक काम करते हैं, 10 सेकंड में पार करता है, समय की जगह 10 रख लेते हैं। समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, और दूरी की जगह पर ट्रेन की लंबाई आ जाएगी, ट्रेन की लंबाई की जगह 150, नीचे रखना पड़ेगा चाल, और चाल ट्रेन की भी चाल है, आदमी की भी चाल है, और दोनों एक ही दिशा में चल रहा है, दोनों का चाल होगा माइनस, दोनों का चाल होगा माइनस। तो अगर आदमी का चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है तो ट्रेन का चाल भी किलोमीटर प्रति घंटा में ही मानना पड़ेगा, जैसे पिछले सवाल में माने थे। और हमारा समय सेकेंड में है, मी-, दूरी मीटर में है, तो चाल होना चाहिए मीटर प्रति सेकेंड में, और मीटर प्रति सेकेंड में बनाने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुना कर लेते हैं, अठारह चला जाएगा ऊपर, तो हो गया। निकाल लेते हैं एक्स हमसे, एक्स का ही तो वैल्यू पूछ रहा है, ट्रेन की चाल पूछ रहा है, तो एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, पाँच से कट जाएगा ये तीन बार में, तो क्या मिलेगा अट्ठारह गुना तीन चौवन, अट्ठारह गुना तीन चौवन, एक्स माइनस दो बराबर मिल गया चौवन, माइनस दो इधर जाके प्लस दो हो जाएगा, तो चौवन और दो हो गया छप्पन, छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा हमारा आ गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। ये पिछले सवाल जैसा ही था, बस थोड़ा सा काम अलग था। चलिए अगले सवाल के हम लोग चौवन नंबर सवाल पे आते हैं, और ये थोड़ा सा आसपास के शोरगुल को थोड़ा सा इग्नोर करना पड़ेगा, फिलहाल तो साउंड प्रूफ रूम तो है नहीं। चलिए तो चौवन नंबर सवाल को देखते हैं। दो आदमी मिलने के लिए रेवड़ी, रेवाड़ी तथा दिल्ली से चौरासी किलोमीटर के फासले के से एक साथ चलते हैं। मतलब एक आदमी है जो दिल्ली से चलता है, एक आदमी जो रेवाड़ी से चलता है, और दोनों के बीच की दूरी चौरासी किलोमीटर है। एक का चाल बारह किलोमीटर प्रति घंटा है, दूसरे का चाल नौ किलोमीटर प्रति घंटा है। कितने समय में मिलेंगे? सिंपल सा सवाल होगा। समय बराबर दूरी बटे चाल। दूरी की जगह पर क्या करते हैं, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको रख लेते हैं और नीचे चाल। अब चाल देखिए तो एक दूसरे के विपरीत में चल रहा है, एक दिल्ली से चल रहा है, एक रेवाड़ी से चल रहा है, तो इस कंडीशन में चाल को जोड़ना पड़ेगा। अगर सेम डायरेक्शन में जाता तो घटाना होता, अगर अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो उसे जोड़ना होगा। दोनों अलग अलग डायरेक्शन में चल रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में, तो एक बारह और नौ कितना हो जाएगा इक्कीस, नीचे चाल रखना पड़ेगा इक्कीस, और इक्कीस से चौरासी कट जाएगा चार घंटे में, तो आ जाएगा चार घंटा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पचपन नंबर सवाल पर आते हैं। एक चलते हुई रेलगाड़ी एक पचास मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को चौदह सेकेंड में, एक बत्ती के खंभे को दस सेकंड में पार करती है, तो गाड़ी की चाल क्या चाहिए। ये सवाल थोड़ा सा ये भी लॉन्ग हो सकता है। सवाल ये है कि एक रेलगाड़ी है जो एक प्लेटफॉर्म को पचास मीटर लंबा प्लेटफॉर्म इसको चौदह सेकंड में पार कर गया और एक खंभा को दस सेकंड में पार कर गया। एक काम करते हैं, पहले खंभे को पार करवाते हैं। खंभे को दस सेकंड में पार कर गया, समय की जगह दस रख लेते हैं और ट्रेन की लंबाई दूरी बन जाएगी, तो खंभे को पार कर रहा है या किसी आदमी को पार करे तो ट्रेन की लंबाई उसकी दूरी बन जाती है। तो ट्रेन की लंबाई पता नहीं और नीचे रखना पड़ेगा चाल, जो कि चाल मेरे पास है नहीं। चाल एक काम करते हैं, एक्स मान लेते हैं, और ये एक्स किसमें मान रहे हैं, मीटर प्रति सेकेंड में भी मान सकते हैं, किलोमीटर प्रति घंटा में भी। हमारा समय है सेकेंड में, ट्रेन की लंबाई है मीटर में, काम करते हैं एक्स मीटर प्रति सेकेंड ही मान लेते हैं। और अंत में क्या करना पड़ेगा, तो किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना पड़ेगा, क्योंकि सारा ऑप्शन किलोमीटर प्रति घंटा में है। तो हम लोग एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, सॉरी एक्स मीटर प्रति सेकेंड मान लिए हैं। तो ट्रेन की लंबाई क्या हो जाएगी, दस गुना एक्स हो जाएगा दस एक्स। अब क्या करते हैं, अब ट्रेन को इस प्लेटफॉर्म को पार करवाते हैं। तो प्लेटफॉर्म को पार करने में चौदह सेकेंड का समय लगा, फिर समय की जगह हम लोग रख लेते हैं चौदह बराबर। अब क्या है, तो ट्रेन पार कर रहा है प्लेटफॉर्म को। इस कंडीशन में क्या होता है, तो ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई होती है। तो ट्रेन की लंबाई अभी तुरंत हम लोग दस एक्स लाए, प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई तो पचास मीटर दे ही रखा है, और नीचे रखना पड़ता है चाल, जो कि हम लोग मान चुके हैं एक्स मीटर प्रति सेकेंड। तो यहाँ भी हमारा समय सेकेंड में है और दूरी हमारा मीटर में है, तो नीचे एक्स मीटर प्रति सेकेंड ही रखें। चौदह को एक्स से गुना कर लेंगे, चौदह एक्स और दस एक्स इधर तरफ भेज लेंगे, चौदह एक्स में से दस एक्स निकल जाएगा चार एक्स, चार एक्स बराबर क्या मिल जाएगा, तो पचास एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो एक्स बराबर आया पचास बटे चार। ये तो मीटर प्रति सेकेंड है हमारा चाल, लेकिन किलोमीटर प्रति घंटा में सारे ऑप्शन में है, तो किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अट्ठारह बटे पाँच से कर लेते हैं गुना। अब ये पाँच से कट जाएगा दस बार में, और दो से दो बार में, दो से पाँच बार में, और ये दो से अठारह कट जाएगा नौ बार में, नौ पच्चीस पैंतालीस, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट छप्पन नंबर सवाल पर आते हैं। अगला सवाल है हमारा, तीस मीटर प्रति सेकंड की गति से जा रही 270 मीटर लंबी रेलगाड़ी 180 मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार करेगी? तो एक रेलगाड़ी है और पुल को पार करने में समय पूछा है, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो इस बार दूरी क्या हो जाएगा, तो ट्रेन की लंबाई, ट्रेन पार कर रहा है पुल को, तो ट्रेन की लंबाई प्लस पुल की लंबाई 270 मीटर और 180 मीटर कितना हो जाएगा, आ, दो सत्तर और अस्सी, एक सौ पचास, एक सौ पचास और तीन सौ, चार सौ पचास। तो लंबाई हो जाएगा दूरी 450 और नीचे रखने पर रखना पड़ेगा चाल, चाल हमारा है 30 मीटर प्रति सेकंड। कुछ बदलने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि दूरी हमारा मीटर में, चाल हमारा मीटर प्रति सेकेंड में, तो बदलने की आवश्यकता है नहीं, आंसर हमारा सेकेंड में आ जाएगा। तीन से पैंतालीस कट जाएगा पंद्रह बार में, तो आंसर हो जाएगा पंद्रह सेकेंड, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट संतावन नंबर सवाल में आते हैं। 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी 132 मीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ रही है। यह रेलगाड़ी 165 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितने समय लेंगे? मतलब ये है कि एक रेलगाड़ी है जो प्लेटफॉर्म को पार करने में समय पूछ रहा है, तो समय बराबर दूरी बटे चाल, और रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है तो रेलगाड़ी की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों को जोड़ कर रखना होगा। तो पैंसठ और दस हो गया पचहत्तर और पचहत्तर दो सौ पचहत्तर, तो दूरी की जगह दो सौ पचहत्तर हो गया, नीचे रखना पड़ेगा चाल। तो चाल हमारा क्या है, दूरी तो यहाँ पे मीटर में रखें, लेकिन चाल है हमारा किलोमीटर प्रति घंटा में। जैसे ही दूरी है मीटर में तो चाल होना चाहिए मीटर प्रति सेकेंड में। तो 132 और ये मीटर प्रति सेकेंड में बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुना कर लेते हैं, अट्ठारह चला गया हमारा ऊपर। सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो पाँच से दो सौ दो सौ पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस और ये पचपन बार में। और एक काम करते हैं, ग्यारह से इसको पाँच बार में काट लेते हैं, ग्यारह से कट जाएगा ये बारह बार में, छः से तीन बार में, छः से बारह दो बार में। अब तो नहीं कटेगा, पाँच तिया पंद्रह बटे दो, पाँच पंद्रह बटे दो का मतलब है साढ़े सात सेकेंड, क्योंकि मीटर प्रति सेकेंड में बदल लिए थे, साढ़े सात सेकेंड, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अंठावन नंबर सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 150 मीटर लंबी रेलगाड़ी 450 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार करती है तो रेलगाड़ी की चाल क्या है? हमसे पूछा है चाल। चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटे समय। और रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है तो दूरी की जगह दोनों की लंबाई को जोड़ना होगा, तो चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी की जगह दोनों की लंबाई को जोड़ लेते हैं, 450 और 150 कितना हो जाएगा 600, 600 मीटर हो गया। और नीचे रखना पड़ेगा चाल बराबर दूरी बटे समय, समय की जगह 20 दे ही रखा है 20 सेकेंड, नीचे रख लिए 20। दूरी मीटर में, समय सेकेंड में, तो मीटर प्रति सेकेंड आएगा, लेकिन हमारा ऑप्शन है किलोमीटर प्रति घंटा में, किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अट्ठारह बटे पाँच से कर लेते हैं गुना। तो ये जीरो से जीरो खत्म हो गया, दो से अट्ठारह नौ बार में और पाँच से साठ बारह बार में, तो बारह गुना नौ बारह नमा एक सौ आठ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग उनसठ नंबर सवाल पर आते हैं। उनसठ नंबर सवाल है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही 700 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक सुरंग को एक मिनट में पार कर जाती है तो सुरंग की लंबाई क्या है? मतलब एक रेलगाड़ी है जो सुरंग को एक मिनट में पार कर गया, एक मिनट का मतलब 60 सेकेंड में पार कर गया। तो समय बराबर हम लोग क्या करते हैं, 60 सेकेंड रख लेते हैं और समय बराबर दूरी बटे चाल। अब दूरी क्या करना होगा, तो रेलगाड़ी की लंबाई है प्लस सुरंग की लंबाई। रेलगाड़ी की लंबाई तो हमें 700 मीटर दे रखा है, प्लस सुरंग की लंबाई मेरे पास है नहीं, तो ये हो गया दूरी। और नीचे चाल रखना पड़ेगा, चाल भैया बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, तो दूरी तो हमारा मीटर में था, तो चाल मीटर प्रति सेकंड में होना चाहिए, लेकिन ये है किलोमीटर प्रति घंटा में। मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच और बट्टे अट्ठारह से गुना कर लेते हैं, अट्ठारह चला जाएगा ऊपर, अट्ठारह चौके हो गया बहत्तर। अब ये साठ गुना चार गुना पाँच कर लेते हैं, तो पाँच चौके बीस और बीस गुना बीस गुना साठ बारह सौ, तो x plus सात सौ बराबर आ गया बारह सौ। सात सौ को इधर भेज देते हैं, सात सौ इसमें माइनस हो जाएगा, बारह सौ में से सात सौ निकल जाएगा, क्या मिलेगा तो पाँच सौ। तो गुफा की लंबाई क्या हो जाएगी, सुरंग की लंबाई पाँच सौ metre, option number option number A हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा साठ नंबर है, 150 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक 300 मीटर लंबी सुरंग को चालीस दशमलव पाँच सेकंड में पार कर जाती है तो गाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटा बताना है। मतलब एक रेलगाड़ी है जो एक 300 मीटर लंबी गुफा को पार किया है तो उसका चाल बताना, चाल बराबर दूरी बटे समय, और दूरी रेलगाड़ी की लंबाई सुरंग की लंबाई दोनों को जोड़ना होगा, 150 मीटर और 350 मीटर। तो दूरी की जगह आ गया 450 और नीचे रखना होता है समय, समय हमारा है चालीस दशमलव पाँच। तो दूरी मीटर में, समय सेकंड में, मीटर प्रति सेकंड में आएगा, लेकिन हमसे पूछा है किलोमीटर प्रति घंटा में, किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच से कर लेते हैं, गुना इसका दशमलव हटेगा तो नीचे दस आएगा, लेकिन इस दस को हम लोग भेज देते हैं ऊपर। तो अब इसको सॉल्व करते हैं तो पाँच से दस तो कट जाएगा दो बार में, और साथ ही साथ पाँच से इसको काटते हैं, पाँच अठे चालीस इक्यासी बार में, पाँच से कट जाएगा ये नब्बे बार में, फिर नौ से नब्बे नौ बार में, और ये नौ बार में नौ से अठारह दो बार में, क्या मिला नौ गुना दो गुना दो, नौ अठारह, अठारह नौ छत्तीस। भैया ये क्या हो गया, कुछ तो गड़बड़ हो गए, कुछ तो गड़बड़ हो गए हैं। अच्छा यहाँ पर आएगा दस, दस आएगा, नौ से दस, नौ से नब्बे कटेगा दस बार में, अब ठीक है, तो अब हो जाएगा दस दुना बीस, बीस दुना चालीस, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए एक सवाल और हम लोग इकसठ नंबर सवाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को एक रेलगाड़ी एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को अठारह सेकंड में, एक दूसरे 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या है। सिंपल सी बात है, ये दे रखा है कि एक रेलगाड़ी है जो एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को अठारह सेकंड में पार कर गया। एक काम करते हैं, अठारह सेकंड में पार कर रहा है तो समय की जगह रख लेते हैं अठारह बराबर। अब एक रेलगाड़ी है जो एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार किया, तो ट्रेन की लंबाई, दूरी की जगह ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई एक सौ बासठ रख लेते हैं, नीचे रखना पड़ेगा चाल, तो चाल हम लोग ट्रेन की चाल रख लेते हैं एक्स मीटर प्रति सेकेंड, क्योंकि, क्योंकि एक्स मीटर प्रति सेकेंड हमारा चाल मानते हैं ताकि बदलना नहीं पड़ेगा, क्योंकि समय सेकेंड में है और दूरी हमारा मीटर में। ये तो एक कंडीशन मिला। दूसरे कंडीशन में क्या कर रहा है, 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार कर रहा है। अब एक काम करते हैं, यहाँ रख लेते हैं 15, समय की जगह पे 15, और ट्रेन की लंबाई पता नहीं है, और इस बार प्लेटफॉर्म की लंबाई है 120, तो ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई नीचे रखना पड़ेगा चाल एक्स। अब हम दो इक्वेशन मेरे पास है, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। एक काम करते हैं, पहले वाले इक्वेशन में से दूसरे को भाग लगा देते हैं, तो 18 और बटे आ जाएगा 15, और इधर की तरफ आए तो एक्स एक्स खत्म ही, जैसे भाग लगाएंगे एक्स एक्स तो खत्म ही हो जाएगा, तो बचेगा टी एल प्लस एक सौ बासठ और बटे में टी एल प्लस एक सौ बीस। यहाँ से ट्रेन की लंबाई निकाल लेते हैं, तीन से कट जाएगा छः बार में, तीन से कट जाएगा पाँच बार में। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो सॉल्व भी आराम से करना पड़ेगा। छः से इस टी एल में गुना करेंगे, छः टी एल प्लस छः को एक सौ बीस से गुना करेंगे, बारह छः के बहत्तर, सात सौ बीस बराबर। फिर इस टी एल को पाँच से गुना करेंगे, पाँच टी एल प्लस पाँच को एक सौ बासठ से गुना करना पड़ेगा, पाँच दूना दस, छः पचे तीस, एक इकतीस का एक, इकतीस का एक बाकी तीन, पाँच तीन आठ। अब पाँच टी एल को इधर भेज देते हैं, छः टी एल में से पाँच टी एल निकल जाएगा एक टी एल, और <clears throat> सात सौ बीस को इधर भेज लेते हैं, आठ सौ दस में से सात सौ बीस को माइनस कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा नब्बे, तो ट्रेन की लंबाई आ गई नब्बे मीटर, ऑप्शन नंबर सी हो गया। चलिए अगले सवाल पे हम लोग आते हैं, बासठ नंबर सवाल जो आज का आखिरी सवाल हमारा होगा। सवाल ये है कि <clears throat> एक व्यक्ति एक किलोमीटर लंबे पुल से गुजरते हुए रेलगाड़ी को देखता है। गाड़ी की लंबाई पुल की लंबाई की आधी है। क्या बोल रहा है, एक किलोमीटर लंबा पुल है और एक किलोमीटर लंबा का मतलब हज़ार मीटर लंबा पुल है, हज़ार मीटर लंबा पुल हो गया और इसे आधी लंबाई की ट्रेन है। अगर हज़ार मीटर का पुल है तो ट्रेन की लंबाई आधा हो जाएगा, पाँच सौ मीटर का पुल हो गया। तो कह रहा है रेलगाड़ी इस पुल को दो मिनट में पार कर गया, दो मिनट का मतलब 120 सेकंड में पार कर गया, तो ट्रेन की चाल बताना है, गाड़ी की चाल, चाल बराबर दूरी बटे समय, और दूरी क्या हो जाएगा, ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई, सॉरी ट्रेन की लंबाई प्लस पुल की लंबाई, तो दोनों मिलाकर हुआ पंद्रह सौ, और नीचे रखना पड़ेगा समय, समय सेकेंड में रखना पड़ेगा क्योंकि दूरी मीटर में है, तो सेकेंड में दो मिनट का मतलब 120 सेकेंड, तो दूरी मीटर में समय सेकेंड में मीटर प्रति सेकेंड आएगा, लेकिन हमसे पूछा है किलोमीटर प्रति घंटा में, अट्ठारह बटे पाँच से कर लेते हैं गुना, एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा, पाँच से कट जाएगा ये एक सौ पचास तीस बार में, और छः से दो बार में, छः से अट्ठारह तीन बार में, और ये कट जाएगा तीस पंद्रह बार में, पंद्रह गुना तीन, पंद्रह गुना तीन पैंतालीस, तो पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा हमारा उत्तर हो जाएगा। तो आज हम लोग बासठ नंबर तक सवाल रखते हैं। कल हम लोगों का नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो हमारा नाव और धारा से संबंधित होगा। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडल हैं जिनसे आप हमसे जुड़ सकते हैं। और वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।